वंदे, वंदे तुम कहाँ हो?
मैं यहाँ हूँ नन्ही, क्या हुआ बोलो।
पता है, मैं आज स्कूल नहीं गई थी। छुटकी बता रही थी कि अगले सप्ताह स्कूल की तरफ से हम सब पिकनिक जा रहे हैं।
हाँ नन्ही, अगले सप्ताह हमारा स्कूल हम सभी को पिकनिक पर उधमपुर लेकर जा रहा है। वहाँ हम सभी पटनी टॉप की सैर करेंगे।
अरे वाह वंदे, ये तो बहुत मज़ेदार बात है। मैं भी पिकनिक पर जाऊंगी। हम सब वहाँ खूब मज़े करेंगे।
हाँ, हम सब वहाँ चलेंगे। मास्टर जी ने पिकनिक पर जाने वाले बच्चों की सूची को तैयार करने का काम क्लास मॉनिटर को दिया है। मैं बस उसी काम में लगा हूँ। मास्टर जी बता रहे थे इस सूची के आधार पर ही पिकनिक का बजट तैयार किया जाएगा।
बजट तैयार किया जाएगा? ये भला बजट क्या होता है वंदे?
अरे नन्ही, बजट से ही तो इस पिकनिक के अनुमानित आय और व्यय का एक औपचारिक विवरण मिलेगा।
बजट से अनुमानित आय और व्यय का अनुमानित विवरण मिलेगा? ये भला किस प्रकार हो सकता है वंदे?
अरे बुद्धू, बजट से आय और खर्च का अनुमान लगता है। किसी भी आर्थिक कार्य को करने के लिए वित्तीय प्रबंधन एवं बजट की जरूरत होती है।
ठीक है, ठीक है, लेकिन मुझे इस बजट के बारे में विस्तार से बताओ।
सरकार भी भविष्य की योजनाओं और उद्देश्यों को आधार मानकर आय और व्यय का अनुमान लगाते हुए ये तय करती है कि कितना धन कहाँ खर्च करना है और कितना धन कहाँ से प्राप्त करना है। आसान भाषा में इसे ही बजट कहा जाता है। आगामी वर्षों के लिए अपनी आय और व्यय का लेखा जोखा बजट के रूप में तैयार करने के बाद सरकार इसे जनता के समक्ष पेश करती है। अर्थव्यवस्था को मजबूत करने एवं विकास कार्यों को बढ़ावा देने में बजट का योगदान है। विकास की दिशा निर्धारित करना, उत्पादन बढ़ाना, राहत कार्यों को बढ़ावा देना, रियायत एवं शुल्क में सामंजस्य बैठाना, कीमतों को नियंत्रित करना, आर्थिक व सामाजिक विकास के लिए धन का पुनर्वितरण करना, उत्पादन संरचना में सुधार करना, उत्पादन के स्तर को बढ़ाना, प्रचलित मुद्रा स्फीति एवं अवस्फीति का उपचार करना, आर्थिक स्थिरता के लक्ष्य को प्राप्त करना।
आर्थिक असमानता पर रोक लगाना, सामाजिक सुरक्षा हेतु विभिन्न योजनाओं का क्रियान्वयन। बजट को तीन भागों में बांटा जा सकता है: संतुलित बजट, असंतुलित बजट, बचत का बजट और घाटे का बजट। चलिए इस बारे में विस्तार से जानते हैं। संतुलित बजट। यदि खर्च किए जाने वाला अनुमानित पैसा किसी आगामी वित्त वर्ष में संभावित प्राप्तियों के बराबर होता है तो इसे संतुलित बजट कहा जाता है। बहुत से अर्थशास्त्रियों का मानना है कि सरकारी व्यय उनके राजस्व से अधिक नहीं होना चाहिए। हालांकि कुछ अर्थशास्त्रियों का ये भी मानना है कि मंदी के समय इस तरह के बजट से रोजगार की समस्याएं बढ़ सकती हैं। असंतुलित बजट। यदि अनुमानित व्यय अनुमानित आय से अधिक या कम होता है तो इसे असंतुलित बजट कहा जाता है। इस तरह का बजट बचत का बजट या घाटे का बजट हो सकता है। बचत का बजट। जब किसी विशेष वित्त वर्ष में सरकारी आय अनुमानित सरकारी व्यय से अधिक होती है तो इसे बचत का बजट कहा जाता है। कुछ लोग इसे अधिशेष बजट भी कहते हैं। इस तरह के बजट का उपयोग अक्सर मांग को कम करने के लिए मुद्रास्फीति के समय लागू किया जाता है। घाटे का बजट। यदि अनुमानित व्यय किसी वित्त वर्ष में अपेक्षित आय से अधिक हो तो इसे घाटे का बजट कहा जाता है।
वैसे नन्ही, एक मजेदार बात बताऊं, बजट शब्द का भी अपना एक विशेष अर्थ है। ये शब्द फ्रेंच शब्द बजटे से बना है, जिसका आशय है चमड़े का छोटा सा एक थैला।
वाह, ये तो मुझे पहली बार मालूम हुआ कि बजट शब्द का अपना एक अर्थ होता है।
हाँ, इतना ही नहीं, केंद्र सरकार जो बजट बनाती है उसके पास होने की प्रक्रिया भी बहुत रोचक होती है। चलो मैं इसके बारे में भी तुम्हें बता देता हूँ।
कैसे पास होता है बजट? बजट के पास होने के कुछ कारण हैं, जैसे बजट सत्र की शुरुआत, वित्त विधेयक, सामान्य चर्चा, स्थायी समिति विचार करती है, बजट पर विस्तृत चर्चा, बजट पर वोटिंग, राष्ट्रपति की संस्तुति। आइए इसके बारे में आपको विस्तार से बताते हैं।
बजट सत्र की शुरुआत। वर्ष भर में संसद के 3 सत्र होते हैं: बजट सत्र, मॉनसून सत्र और शीत सत्र। इन तीनों सत्रों में सबसे लंबा बजट सत्र ही होता है। इस सत्र की शुरुआत राष्ट्रपति के भाषण के साथ होती है। आमतौर पर इसी दिन आर्थिक सर्वेक्षण भी देश के सामने पेश किया जाता है। इस सर्वेक्षण से ही कुछ कुछ अंदाजा लग जाता है कि आने वाला बजट किस तरह का होगा। वित्त विधेयक। आर्थिक सर्वेक्षण को पेश करने के बाद सरकार वित्त विधेयक पेश करती है। इसे पेश करते हुए वित्त मंत्री लोकसभा में अपना बजट भाषण देते हैं। इसी भाषण में सरकारी योजनाओं की उपलब्धियों का हिसाब दिया जाता है। इसके बाद किन किन मंत्रालयों को किन किन योजनाओं के लिए कितना कितना पैसा मिला, इसके बारे में बताया जाता है।
इसी भाषण में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स की दरों में हुए बदलाव के बारे में वित्त मंत्री बताते हैं।
इसके बाद इसी विधेयक को राज्यसभा में पेश किया जाता है। वित्त विधेयक पर सामान्य चर्चा। बजट भाषण होने के बाद इसके प्रस्तावों पर सामान्य चर्चा होती है। इसमें बजट से जुड़े हर मुद्दे पर प्रकाश डाला जाता है। बजट पर अच्छी तरह से अध्ययन करने के लिए सामान्य चर्चा के बाद संसद को एक महीने के लिए स्थगित कर दिया जाता है।
स्थायी समिति का विचार करती है।
एक महीने के लिए संसद को स्थगित किए जाने के दौरान स्टैंडिंग कमिटीज अपने अपने क्षेत्र के बजट प्रस्तावों पर चर्चा करती है। ये समितियां तय वक्त में अपनी सिफारिशें सरकार को भेजती हैं। इन सिफारिशों पर गौर करने के बाद सरकार आगे की रणनीति बनाती है।
स्थायी समिति में लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदन के सांसद शामिल होते हैं।
बजट पर विस्तृत चर्चा। बजट सत्र के दूसरे चरण में बजट प्रस्तावों पर सिलसिलेवार ढंग से चर्चा आगे बढ़ती है।
इस चर्चा को मंत्रालयों के अनुसार कई दिनों में बांट दिया जाता है।
हालांकि इस दौरान दूसरे विधायी कार्य संसद में चलते रहते हैं।
बजट पर वोटिंग। बजट प्रस्तावों को लागू करने से पहले वित्त और विनियोग विधेयकों के पास कराने का काम होता है। इन्हें पास कराने के लिए लोकसभा में वोटिंग होती है। बजट के अलग अलग प्रस्तावों को ध्यान में रखते हुए वोटिंग भी अलग अलग होती है। किसी भी प्रस्ताव को गिराने की शक्ति लोकसभा के पास होती है। बजट को राष्ट्रपति की संस्तुति। वित्त विधेयक और विनियोग विधेयक के लोकसभा से पास होते ही राष्ट्रपति तुरंत इसे अपनी मंजूरी देते हैं।
हमारी पंचायतें भी कई तरह के आर्थिक और सामाजिक कार्य करती है, जिसके लिए उन्हें बजट बनाने की आवश्यकता पड़ती है। चलो मैं इसके बारे में तुम्हें बताता हूँ।
हाँ हाँ वंदे, मुझे इसके बारे में बताओ ना।
73वें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज्य व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा मिलते ही ग्रामीण भारत में पंचायती राज संस्थाओं का रुझान बढ़ गया। वर्तमान समय में पंचायतों को गांव के विकास के लिए सरकार से करोड़ों रुपए मिलते हैं। पंचायतों के ऊपर कई तरह के आर्थिक एवं सामाजिक कार्यों की जिम्मेदारी होती है, जैसे सड़कों का निर्माण, सड़कों का रखरखाव, पशुपालन व्यवसाय को बढ़ावा देना, सिंचाई की व्यवस्था, शमशान घाट व कब्रिस्तान का निर्माण एवं रखरखाव, प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूलों का निर्माण, खेल के मैदानों का निर्माण एवं उनका रखरखाव, स्वच्छता से जुड़े कार्य, आंगनवाड़ी केंद्रों को सुचारू रूप से चलाना, कृषि संबंधी कार्य, युवा कल्याण संबंधी कार्य, महिला कल्याण संबंधी कार्य, दलित कल्याण संबंधी कार्य, जलाशयों की मरम्मत व रखरखाव, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य संबंधी कार्य, बाल विकास संबंधी कार्य, वृक्षारोपण, समस्त प्रकार की पेंशन, समस्त प्रकार की छात्रवृत्तियों के वितरण का कार्य। इन सभी कार्यों को प्रभावशील रूप से करने तथा अपने दायित्वों एवं कर्तव्यों को पूरा करने के लिए पंचायतों को वित्तीय संसाधनों की जरूरत पड़ती है। यही कारण है कि ग्राम पंचायत स्तर से लेकर जिला परिषद तक सभी अपने अपने स्तर पर बजट बनाते हैं। पंचायती बजट के उद्देश्य और प्रावधान की अगर बात करें तो 73वें संविधान संशोधन के तहत केंद्र के वित्त आयोग की तर्ज पर भारत के सभी राज्यों में राज्य वित्त आयोग की स्थापना की गई है।
यही राज्य वित्त आयोग पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा करती है। पंचायतों के विकास के लिए धन उपलब्ध कराने के लिए वार्षिक बजट का प्रावधान भी किया गया है।
अब समझ आया नन्ही, ग्राम पंचायतों को बजट की जरूरत क्यों पड़ती है?
हाँ बंदे, अब मैं कुछ कुछ समझ रही हूँ, लेकिन मुझे ये बताओ कि इस बजट का प्रस्ताव कौन देता है और पंचायत बजट में किस किस की भागीदारी ज़रूरी होती है?
हाँ, ये तुमने बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न किया है। चलो मैं तुम्हें इसके बारे में बताता हूँ।
73वें संविधान संशोधन के तहत पंचायतों को 29 कार्य सौंपे गए हैं। इन्हीं 29 कार्यों में से एक कार्य है वार्षिक बजट को बनाना। ग्राम पंचायत द्वारा बनाया जाने वाला बजट वार्षिक बजट कहलाता है। ग्राम सभा में वार्षिक लेखा जोखा, बजट एवं गत वर्ष के विभिन्न कार्यक्रमों पर किए गए व्यय पर चर्चा होती है। पंचायत बजट से ही पंचायत के सभी कार्यों एवं प्राप्तियों का आंकलन होता है, इसलिए इसे बनाते समय बहुत सी बातों का ध्यान रखा जाता है। पंचायत बजट इसलिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसका प्रस्ताव ग्राम सभा के माध्यम से होता है। इसमें ग्राम सभा के सदस्यों की भागीदारी आवश्यक है। संविधान ने ग्राम सभा के सदस्यों को वर्तमान वित्तीय वर्ष में शुरू किए जाने वाले विकास योजनाओं और कार्यक्रमों की जानकारी लेने का अधिकार दिया है। 73वें संविधान संशोधन के अनुच्छेद 243 के तहत राज्यपाल राज्य वित्त आयोग का गठन करता है, जो कि एक संवैधानिक निकाय है। राज्य वित्त आयोग की नियुक्ति 5 वर्ष के लिए होती है। इसके अध्यक्ष की नियुक्ति भी राज्यपाल द्वारा ही होती है और अध्यक्ष का कार्यकाल भी 5 वर्ष का होता है। राज्य वित्त आयोग में 5 से 6 सदस्यों की नियुक्ति की जाती है, जिनके सहयोग से ये आयोग समय-समय पर पंचायती राज संस्थाओं के आर्थिक स्थिति की समीक्षा करती है। इसी समीक्षा के आधार पर उचित समय में राज्य की संचित निधि से विभिन्न पंचायती संस्थाओं को धन आवंटन किया जाता है। पंचायती राज संस्थाओं को राज्य सरकार द्वारा वसूले गए टैक्स, फीस, टोल इत्यादि से भी धन मिलता है।
मैं कुछ कुछ समझ रही हूँ बंदे, लेकिन ये बताओ कि आखिर पंचायतों को बजट बनाने की ज़रूरत क्यों होती है?
देखो नन्ही, पंचायतों के कुछ सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक जिम्मेदारियां होती है। भारत जैसे देश में ग्रामीण क्षेत्रों की अपनी चुनौतियां हैं। ऐसे में आय कहाँ से प्राप्त करना है, इस बात का ज्ञान हमारे प्रतिनिधियों को होना चाहिए। चलो मैं इस बारे में तुम्हें विस्तार से बताता हूँ।
पंचायतों के कुछ सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक जिम्मेदारियां होती हैं। भारत में ग्रामीण क्षेत्रों की अपनी चुनौतियां हैं, इसलिए तमाम तरह की परेशानियों के बीच संसाधनों को लोगों के बीच समझदारी से बांटना पंचायत की अहम जिम्मेदारी है। इस कार्य को करते समय कई बातों पर ध्यान देना चाहिए, जैसे बजट को बनाते समय इस बात पर ध्यान दिया जाना चाहिए कि उसमें समाज के सभी वर्गों को शामिल किया गया हो। विशेषकर आर्थिक रूप से पिछड़े, दलित व वंचित लोगों को ध्यान में रखकर योजनाओं को बनाया जाना चाहिए। बजट ऐसा हो जिसमें कृषि, वित्तीय समावेश, सामरिक क्षमता को बढ़ाने, शिक्षा सुविधाएं मुहैया कराने, पशुपालन को बढ़ावा देने एवं लघु उद्योगों को सहारा देने पर बल दिया गया हो। बजट में आर्थिक स्थिरता और विकास को विशेष महत्व मिलना चाहिए। बजट बनाते समय पंचायतों को आर्थिक और सामाजिक रूप से कमजोर क्षेत्रों की पहचान करनी चाहिए। इससे संसाधनों के आवंटन में सहायता मिलती है। बजट बनाने का ये बुनियादी तरीका है। पंचायत के लिए ये आवश्यक है कि वो इस बात को समझे कि पैसों को किस तरह से कल्याणकारी नीतियों में लगाना है। बजट ऐसा होना चाहिए जिससे ग्रामीण उद्योगों का विकास हो। ग्रामीण उद्योगों के विकास से ही बड़े पैमाने पर बेरोजगारी की समस्या को दूर कर पलायन रोका जा सकता है। इससे क्षेत्र में आर्थिक संपन्नता आती है। ध्यान रहे कि आर्थिक असमानता को किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए खतरा माना गया है, इसलिए बजट में इस तरह की नीतियों को शामिल किया जाना चाहिए जिससे समाज के कमजोर तबकों को रोजगार मिले।
ये तो तुमने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी है बंदे, लेकिन ये बताओ कि क्या पंचायत बजट की अपनी कोई भूमिका भी है?
हाँ नन्ही, आय के स्रोतों का विकास करना, आय व्यय के संतुलन को बनाने, प्रभावी प्रशासन को तैयार करने समेत अन्य कई तरह के कार्य बजट से ही होते हैं। चलो इसके बारे में भी मैं तुम्हें विस्तार से बताता हूँ।
पंचायत बजट एवं उसकी भूमिका। रोजगार अवसर प्रदान करना, आय का विकास करना, आय व्यय का संतुलन बनाए रखना, प्रभावी प्रशासन तैयार करना, ढांचागत विकास करना।
आप लोग सुन तो रहे हैं ना? बंदे बहुत ही अहम विषयों के बारे में बता रहा है।
हाँ नन्ही, हमारे प्रतिनिधि हमारी बात सुन रहे हैं। इसी प्रशिक्षण कार्यक्रम का लाभ उठाकर तो वो अपने अपने क्षेत्रों का विकास करेंगे। हाँ ना, आप अपने अपने क्षेत्रों का विकास करेंगे ना? तो चलिए एक बार जोर से अपने लिए ताली बजा दीजिए।
वंदे वंदे, लेकिन मुझे ये बताओ कि बजट के क्या क्या सिद्धांत होते हैं, बजट को बनाते समय किन किन बातों का विशेष ख्याल रखना चाहिए?
हाँ नन्ही, रुको, मैं इसके बारे में भी तुम्हें विस्तार से बताता हूँ।
बजट के सिद्धांत। स्पष्टता। बजट में आय व्यय का प्रावधान स्पष्ट होना चाहिए। यथार्थता। बजट का वास्तविकता से संबंध होना चाहिए। व्यापकता। बजट में व्यापकता का होना जरूरी है, अर्थात बजट सभी के लिए हो। लाभ और हानि। बजट में लाभ व हानि को स्पष्ट तौर पर लिखना चाहिए। पारदर्शिता। बजट में पारदर्शिता का होना अनिवार्य है। बजट का स्वरूप। परामर्श बजट। बजट को सभी लोगों की राय से बनाया जाना चाहिए। सहभागी बजट। बजट में सभी लोगों की सहभागिता जरूरी है। उपलब्धि बजट।
बजट ऐसा होना चाहिए जिसमें गत वर्ष की उपलब्धियों का वर्णन साफ तौर पर किया गया हो। ऐसा करने से उन क्षेत्रों या संस्थाओं के महत्व का पता लगेगा जो अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं। योजना बजट। बजट में वित्त वर्ष में कार्यान्वित की जाने वाली योजनाओं का वर्णन होना चाहिए।
उद्देश्य आधारित बजट। बजट ऐसा होना चाहिए जिसमें किसी सीमित समय के लिए लक्ष्य को निर्धारित किया गया हो। उदाहरण के तौर पर निर्धारित अवधि में 100 लोगों को रोजगार देना या किसी ऐसे वर्ग को लाभान्वित करना आदि।
बजट बनाना तो बहुत जिम्मेदारी भरा काम है। बंदे, इसे बनाते समय तो जरूर मार्गदर्शन की जरूरत पड़ती होगी।
हाँ, बजट बनाते समय विशेषज्ञों की राय एवं मार्गदर्शन लेनी चाहिए। तुम्हारा दोस्त भी तो विशेषज्ञ है। चलो थोड़ा इसके बारे में मैं ही बता देता हूँ, जो भी मैंने इसके बारे में कक्षा में पढ़ा है।
बजट को तैयार करने हेतु मार्गदर्शन। ग्राम पंचायत सचिव को बजट तैयार करते समय निम्न बातों को ध्यान में रखना चाहिए, जैसे पंचायत घाटे का बजट अनुमोदित नहीं करेगी। बजट में केवल ऐसे कार्य ही लिए जाने चाहिए जिसे करने में पंचायत आर्थिक रूप से सक्षम है। अनुदानों से संबंधित बजट के भाग अनुदान स्वीकृत करने वाली संस्था द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार तैयार होने चाहिए। बजट तैयार करने की प्रक्रिया में पंचायत की आय का अनुमान लगाना प्रथम कदम है। इसके लिए पूर्व वर्षों में अपने स्रोतों में सहायता अनुदानों, राज्य या केंद्रीय सरकार या अन्य प्राधिकरणों अथवा संस्थानों के ग्रामीण विकास कार्यक्रमों के लिए सहायता अनुदान को आय के आधार के रूप में लिया जाना चाहिए। ग्राम पंचायत को 5 वर्षीय सूक्ष्म योजना के आधार पर बजट तैयार करना चाहिए। इसके बाद गत वर्षों के खर्चों तथा वर्तमान वर्ष के 6 मास के परिणामों से तुलना करनी चाहिए। अनुमोदित खर्चों पर चर्चा होनी चाहिए। बजट घाटे को पूरा करने के लिए कर प्रस्तावों पर विचार व चर्चा होनी चाहिए।
लेकिन बजट सही से बने इसके लिए तो बहुत अच्छी योजना की जरूरत पड़ती होगी, है ना वंदे?
हाँ, बजट बनाने के लिए योजना की जरूरत पड़ती है। आमतौर पर बजट वित्तीय प्रबंधन के आधार पर बनाए जाते हैं।
ये भला अब वित्तीय प्रबंधन क्या नई चीज आ गई वंदे?
अरे बुद्धू, किसी भी संगठन, संस्था या समिति आदि को चलाने के लिए पैसों की जरूरत तो पड़ती है ना, इसलिए वित्तीय प्रबंधन की आवश्यकता हर जगह है। चलो मैं इसके बारे में भी तुम्हें विस्तार से बता देता हूँ।
वित्तीय प्रबंधन का अर्थ किसी भी संगठन, संस्था या समिति आदि को चलाने के लिए पैसों की जरूरत पड़ती है, इसलिए वित्तीय प्रबंधन की आवश्यकता हर जगह है। वित्तीय प्रबंधन किसी उपक्रम के वित्त तथा वित्त से संबंधित पहलुओं पर निर्णय करने की क्रियाओं व नीति निर्धारण करने से संबंधित होता है। हालांकि किसी भी इकाई के लिए वित्त की व्यवस्था करना कोई आसान काम नहीं है। इसकी गंभीरता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि वर्तमान समय में वित्त प्रबंधन के लिए अधिकतर संस्थानों में विशेष विभाग हैं। अध्ययन की दृष्टि से वित्त प्रबंधन को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। सार्वजनिक वित्त। सार्वजनिक वित्त का तात्पर्य सरकारी वित्त से है। इसके अंतर्गत विभिन्न सार्वजनिक संस्थाओं की वित्तीय आवश्यकताओं पर शोध किया जाता है। सार्वजनिक वित्त के अंतर्गत आय, व्यय एवं ऋण संबंधी विभिन्न सिद्धांतों एवं व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है। निजी वित्त। निजी वित्त का तात्पर्य विभिन्न व्यक्तियों एवं निजी संस्थाओं की आय और व्यय से है। इस वित्त को तीन भागों में बांटा जा सकता है।
वित्तीय प्रबंधन तो बहुत काम की चीज मालूम होती है, इसकी अन्य विशेषताएं बताओ तो बंदे।
हाँ, ध्यान से सुनो।
वित्त प्रबंधन की विशेषताएं। आवश्यकता का अनुमान। हर संस्थान की आवश्यकताएं वित्त प्रबंधन से ही आवश्यकताओं का अनुमान लगाना आसान हो पाता है।
वित्तीय स्रोतों का ज्ञान। वित्तीय प्रबंधनों के सहारे आसानी से पता लग जाता है कि हमारे आय के स्रोत कौन कौन से हैं। कार्यों का केंद्रीयकरण। वित्तीय प्रबंधन को करते समय समस्त कार्यों का एक समूह बनाया गया है। योजना, आयोजन, निर्देशन और नियंत्रण जैसे कार्यों का मिलाप होता है। पूंजी संरचना का निर्माण। संगठन के लिए पूंजी संरचना का काम वित्तीय प्रबंधन से होता है। एक अच्छा वित्तीय प्रबंधन कार्यशैली व उत्पादकता को कई गुना बढ़ा सकता है। व्यावसायिक समन्वय। वित्तीय प्रबंधन से संगठन के विभिन्न विभागों के साथ सहयोग एवं समन्वय करके सभी वित्तीय मामलों को निपटाने वाला ऐसा एक ही विभाग है जो वित्तीय प्रबंधन है। निरंतर चलने वाली प्रक्रिया। वित्तीय प्रबंधन कोई एक बार किए जाने वाला कार्य नहीं, इसकी प्रक्रिया सदैव चलती रहती है। प्रबंधन का अभिन्न अंग। आधुनिक व्यवसाय प्रबंधन में वित्तीय प्रबंधन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। संगठन के हर काम के साथ प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से वित्त का संबंध है, इसलिए इस विषय को प्रबंधन का अभिन्न अंग माना गया है। विस्तृत क्षेत्र। वित्तीय प्रबंधन का काम व्यवसाय की अल्पकालीन एवं दीर्घकालीन वित्तीय आवश्यकताओं को पूरा करना है, इसलिए संसाधनों की प्राप्ति एवं उनके आवंटन में इसका अहम योगदान है। कार्य निष्पादन का मापक। वित्तीय प्रबंधन के तहत ही वित्तीय निर्णय शामिल होते हैं। गौर से देखा जाए तो बहुत हद तक वित्तीय निर्णय ही किसी भी संगठन की सफलता और असफलता के कारण होते हैं। वित्तीय निर्णयों को सही से लागू करने के पश्चात ही संगठन सफलता की ऊंचाइयों पर पहुंचता है। अर्जित आय का प्रबंध। वित्तीय प्रबंध ये भी दिशा निर्देश देता है कि संगठन या निकाय के कार्यों द्वारा कैसे लाभ प्राप्त किया जा सकता है, साथ ही प्राप्त आय का प्रयोग किस तरह किया जाए कि अधिकतम लाभ कमाया जा सके। उच्च प्रबंधकों हेतु सहायक। वित्तीय प्रबंधन ही अन्य प्रबंधों का आधार है। किसी संगठन में प्रभावी एवं सर्वोत्तम निर्णय लेने में ये सहायक है।
केंद्रीय स्वभाव। संगठन के अन्य किसी भी कार्य को करने के लिए वित्तीय प्रबंधन की आवश्यकता होती है। लाभ की कल्पना बिना वित्तीय प्रबंधन के नहीं हो सकती। किसी भी संगठन या निकाय के लिए लाभ का महत्व। लाभ संगठन की आय का स्रोत है।
लाभ संगठन की आय का स्रोत है, ये बात तो समझ आती है, लेकिन क्या लाभ कमाने की जरूरत हर संगठन को होती है वंदे? क्या हमारी पंचायतों को भी लाभ की आशा रखनी चाहिए?
हाँ नन्ही, अच्छे तथा कुशल प्रबंधन के लिए लाभ कमाना आवश्यक है। पंचायतें तभी सारी योजनाओं और विकास कार्यों को कर सकती है जब उनके पास पैसा होगा। इसके लिए लाभ कमाना जरूरी है। चलो मैं तुम्हें इसके बारे में बताता हूँ।
लाभ से संगठन का विकास होता है। किसी संगठन को चलाने के लिए निरंतर लाभ कमाना जरूरी है। लाभ से संगठन को समाज में अच्छी प्रतिष्ठा मिलती है। संगठन के विकास एवं फैलाव के लिए लाभ आवश्यक है।
वंदे, लेकिन माँ कहती है कि हर योजना में अड़चनें आती हैं। वित्तीय प्रबंधन भी तो एक तरह की योजना ही है, तो क्या इस काम में भी अड़चनें आती हैं?
वित्तीय नियोजन में संस्था के वित्तीय और गैर वित्तीय अधिकारियों के बीच अगर सही तालमेल नहीं हो तो कई तरह की अड़चनें आ सकती है। प्रबंधन पूरी तरह से असफल हो सकता है। इसलिए समन्वय का अभाव ना हो, इस बात का पूरा ध्यान रखा जाना चाहिए। ध्यान से सुनो कि वित्तीय प्रबंधन में आमतौर पर किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है।
वित्तीय नियोजन की सीमाएं। वित्तीय प्रबंधन के बिना किसी भी संगठन को सफलता मिलना मुश्किल है, लेकिन इस कार्य को करते समय कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। समन्वय का अभाव। वित्तीय नियोजन में संस्था के वित्तीय और गैर वित्तीय अधिकारियों के बीच अगर सही तालमेल नहीं है तो प्रबंधन पूरी तरह से असफल हो सकता है। इसलिए समन्वय का अभाव ना हो, इस बात का पूरा ध्यान रखा जाना चाहिए। गलत पूर्वानुमान। वित्तीय योजनाओं को कुछ मान्यताओं एवं पूर्वानुमानों के आधार पर बनाया जाता है, इसलिए अगर परिस्थितियों का सही आंकलन ना करके गलत पूर्वानुमान लगाया जाए तो वित्तीय योजना असफल हो जाएगी।
संचार का अभाव। वित्तीय योजनाओं को बनाते समय सभी विभागों के मध्य सही से संचार होना चाहिए। उचित संचार के अभाव में पूर्वानुमान भ्रामक हो सकते हैं और वित्तीय योजनाएं असफल हो सकती हैं।
अब मैं समझी वंदे, लेकिन वंदे ये भी तो सच है कि किसी भी प्रबंधन को करने के कुछ चरण होते हैं, तो क्या वित्तीय प्रबंधन के भी कुछ चरण होते हैं?
हाँ नन्ही, वित्तीय योजनाओं को बनाने के कुछ चरण हैं, जैसे।
उद्देश्य की स्थापना। वित्तीय योजना को बनाने से पहले अपने संगठन के लक्ष्यों को समझना जरूरी है। वित्तीय योजना किन उद्देश्यों की प्राप्ति करने के लिए बनाया जा रहा है, ये बात स्पष्ट होनी चाहिए। आप क्या चाहते हैं? आपके संगठन का मकसद क्या है? आपके साथ काम करने वाले लोगों की अपेक्षा क्या है? आप समाज, समुदाय और इस देश को क्या देना चाहते हैं? इन लक्ष्यों को निर्धारित करें। योजना पर विचार। अपने द्वारा बनाए योजना पर विचार करें। आमतौर पर हम जो भी योजना बनाते हैं वो कुछ मान्यताओं और कुछ पूर्वानुमानों पर आधारित होते हैं, जो कि सही और गलत दोनों हो सकते हैं। इसलिए आपने जो भी योजनाएं बनाई हैं, एक बार उसके बारे में अच्छे से विचार कर लें। विकल्प की पहचान। आपने जो भी योजना बनाई है उसके अन्य विकल्पों पर विचार करें। आय और कहां-कहां से मिल सकता है, कहां-कहां से लाभ कमाया जा सकता है, किन-किन क्षेत्रों में बचत की जा सकती है आदि विकल्पों पर गौर करना आवश्यक है। सभी विकल्पों की पहचान से ही अच्छी वित्त योजना बन सकती है। विकल्प की तुलना। सभी विकल्पों की पहचान होने के बाद अब उनकी तुलना करना जरूरी है। अपने लक्ष्यों पर गौर करते हुए विचार करें कि सबसे बेहतर विकल्प कौन सा है। क्या कोई एक विकल्प दूसरे के मुकाबले कमजोर है? क्या कोई विकल्प बाकी अन्य विकल्पों से अधिक बेहतर है? इन बातों पर ध्यान देते हुए उनकी तुलना करें। उत्तम विकल्प ही लाभ, उत्पादकता व गुणवत्ता आदि को प्रभावित करेगा। विकल्प का चयन। सभी विकल्पों की तुलना के बाद अब निर्णायक कदम उठाने का समय है। अपने लक्ष्यों और उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए सही विकल्प का चयन करें। लागू करना। आपने जो भी विकल्प का चयन किया है उसको लागू करें।
लेकिन आय प्राप्त करने के लिए पंचायतों को धन कहाँ से मिलता है? क्या वो भी कर वसूलते हैं?
अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए पंचायतें विभिन्न स्रोतों से धन प्राप्त करती है नन्ही। मैं इसलिए बार बार कह रहा हूँ, सही निर्णय लेने के लिए वित्तीय प्रबंधन को समझना जरूरी है। अच्छा, गौर से सुनो अब मैं जो बताने जा रहा हूँ।
अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए पंचायतें विभिन्न स्रोतों से धन प्राप्त करती हैं, इसलिए सही निर्णय लेने के लिए वित्तीय प्रबंधन को समझना जरूरी है। गौर से देखा जाए तो वित्तीय प्रबंधन से ही ये तय हो जाता है कि कोई पंचायत अपने क्षेत्र का कितना विकास कर पाएगी। ये केवल फंड जुटाने की प्रक्रिया नहीं, बल्कि फंड के उपयोग और उपयोग की निगरानी का तरीका भी है। ग्राम पंचायत के आय के साधन। ग्राम पंचायत को दो प्रकार से आय प्राप्त होती है, एक तो सरकारी अनुदानों से तथा दूसरा अपने साधनों से। अपने साधनों से प्राप्त वाले आय, संपत्ति कर, फीसों से प्राप्त आय, मेलों में दुकानदारों से तहबाजारी, रेत, पत्थर, बजरी तथा स्लेट को निकालने तथा बाहर भेजने हेतु कर, लघु वन संपदा पर लगाई गई परमिट फीस से आय, दान से प्राप्त आय, मोबाइल टावरों को खड़ा करने के लिए एक बार तथा वार्षिक नवीनीकरण फीस, सेवा फीस जिसके तहत गलियों की सफाई, गलियों में प्रकाश तथा स्वच्छता, सभा क्षेत्र में बेचे गए पशुओं के रजिस्ट्रीकरण के लिए फीस, जलापूर्ति पर जहां पानी की आपूर्ति ग्राम पंचायत द्वारा की जाती है, शराब उपकर से आय, भू राजस्व से आय, पंचायत की अपनी संपत्ति से आय, ब्याज से प्राप्त आय, जन्म मृत्यु पंजीकरण फीस, विवाह पंजीकरण फीस, प्रमाण पत्र, राशन कार्ड जारी करने की फीस, न्यायिक फीस, अन्य करों से आय, मत्स्य ऑर्बिट। सरकार से प्राप्त होने वाली आय। ग्राम पंचायत को सरकार से दो प्रकार का अनुदान दिया जाता है। एक तो ऐसा जिसे उसी प्रयोजन पर खर्च करना होता है जिसके लिए अनुदान स्वीकृत किया गया हो। जैसे यदि कोई अनुदान अस्पताल भवन निर्माण के लिए स्वीकृत है तो उसे अस्पताल भवन के निर्माण के लिए ही खर्च करना होता है।
पंचायत ऐसे अनुदान को किसी दूसरे कार्यों के लिए खर्च नहीं कर सकती है। यदि किसी कारण से अन्य कार्य पर राशि खर्च करनी आवश्यक हो तो जिस संस्थान से अनुदान स्वीकृत हुआ है उससे दूसरे कार्यों पर खर्च करने की स्वीकृति लेना जरूरी है। दूसरा ऐसा अनुदान जिसे पंचायत स्वयं अपनी आवश्यकता अनुसार खर्च कर सकती है, जैसे वित्त आयोग द्वारा स्वीकृत अनुदान जिसे पंचायत वित्त आयोग के दिशा निर्देशों के अनुसार अपनी आवश्यकता अनुरूप सेल्फ तैयार करके ग्राम सभा द्वारा पारित किया जाता है। सरकार पंचायतों को उनके कार्यालय के रखरखाव व संचालन के लिए भी अनुदान देती है। इन अनुदानों का उपयोग पंचायत कार्यालय के संचालन जैसे स्टेशनरी, बिजली, पानी, फर्नीचर आदि मुद्दों पर खर्च करने के लिए होता है। संपत्ति कर, ये ग्राम पंचायत की आय का एक प्रमुख साधन है। ये कर भवन के मालिक को देना होता है। फीसों से प्राप्त आय, ग्राम पंचायतें निम्नलिखित फीसों से भी आय प्राप्त कर सकती हैं। प्रतिलिपि की फीस, निरीक्षण फीस, सूचना के अधिकार के अंतर्गत फीस, जन्म पंजीकरण फीस, राशन कार्ड जारी करने पर फीस, न्यायिक मामला दर्ज करने के लिए फीस, अभिलेख की प्रतिलिपि के लिए आवेदन और उस पर फीस। अन्य स्रोत, पशुओं के रजिस्ट्रेशन पर लगने वाली फीस, पानी की आपूर्ति पर फीस, सड़कों की सफाई पर फीस, सड़कों पर प्रकाश की व्यवस्था, वाहनों की पार्किंग, स्वच्छता, ठोस व तरल कचरा प्रबंधन व स्वच्छता पर सेवा शुल्क, रेत, बजरी, पत्थर पर लगाई गई रॉयल्टी, लघु वन संपदा पर रॉयल्टी।
वाह वंदे, इन सभी स्रोतों से तो ग्राम पंचायतों को बहुत अच्छी आय हो जाती होगी।
हाँ नन्ही, इन स्रोतों से तो ग्राम पंचायतों को अच्छी कमाई हो जाती है। वित्तीय प्रबंधन करते समय पंचायतें इन्हीं आयों को ध्यान में रखते हुए कदम उठाती है। पंचायतों के विकास को उद्देश्य मानकर वित्तीय प्रबंधन के सहारे पंचायतें अपने क्षेत्र का विकास करती है।
वित्तीय प्रबंधन के और क्या क्या उद्देश्य होते हैं वंदे, मुझे इसके बारे में बताओ।
वित्तीय प्रबंधन के सहारे पंचायतें ये प्रयास करती है नन्ही कि न्यूनतम वित्तीय साधनों द्वारा अधिकतम लाभ अर्जित किया जाए। चलो मैं इसके बारे में तुम्हें विस्तार से बताता हूँ।
वित्तीय प्रबंधन का उद्देश्य संगठन के उद्देश्यों की प्राप्ति में अधिक से अधिक सहायता पहुंचाना होता है। न्यूनतम वित्तीय साधनों द्वारा अधिकतम लाभ अर्जित करना ही सही अर्थों में वित्तीय प्रबंधन है। इसके कुछ प्रमुख उद्देश्य इस प्रकार से हैं। अधिकतम लाभ की प्राप्ति। वित्त का सही तरह से प्रबंधन किया जाना चाहिए। कितना पैसा कहाँ, किस समय, कब और किस कार्य के लिए चाहिए, इसका पूरा ध्यान रखा जाना चाहिए। वित्त के उचित प्रबंधन से ही अधिकतम लाभ की प्राप्ति हो सकती है। साधनों का कुशल उपयोग। उपलब्ध साधनों के कुशल आवंटन एवं उपयोग से ही लाभ कमाया जा सकता है। इसलिए वित्तीय प्रबंधन इस तरह से होना चाहिए कि कम लाभदायक साधन अधिक लाभदायक साधन बन जाएं। सफलता का मापक। सभी व्यावसायिक निर्णय लाभ पाने की आशा से किए जाते हैं, इसलिए ये निर्णयों की सफलता का प्रमुख मापक है। एक उपक्रम अपने उत्पादन, विक्रय तथा निष्पादन में कुशलता अर्जित करके ही लाभ अर्जित कर सकता है। संगठन का भावी विकास। संगठन के भावी विकास एवं वृद्धि के लिए जरूरी है कि निरंतर वित्तीय प्रबंधन का कार्य कुशलता के साथ चलता रहे। वित्तीय प्रबंधन की अकुशलता से व्यवसाय के भावी विकास की गति रुक जाती है। अधिकतम परिणाम प्राप्त करना। एक अच्छा वित्तीय प्रबंधन वही है जिसमें एक नहीं बल्कि अधिकतम परिणामों को प्राप्त करने का लक्ष्य हो। इसलिए योजनाओं को बनाते समय वित्तीय प्रबंधन का ख्याल रखना जरूरी है।
आज तो मैंने वित्तीय प्रबंधन के और बजट के बारे में बहुत कुछ जाना वंदे। मुझे उम्मीद है कि हमारे प्रतिनिधियों ने भी आज वित्तीय प्रबंधन और बजट के बारे में बहुत कुछ जाना होगा।
हमारे प्रतिनिधि तो बहुत अच्छे हैं, सदैव अपने क्षेत्र के विकास का सोचते हैं। वो तो हमेशा यही सोचते हैं कि अपने पंचायत का नाम चमकाएंगे,
गीत विकास के हम गाएंगे,
सबसे आगे जाएंगे,
मुश्किलों से नहीं घबराएंगे।
भारत को विश्व गुरु बनाएंगे। जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।